देख पारहोंगे कि निर्माड जोरों से चला है और जिसकत हम मौझूद है इस समय नीचे आप लोग देख पारहोंगे कि सड़क महें सड़क साइब मेरे अंदाज पे बनाई जाएगी और जो यहां के डिपार्ट है वो तीन प्रकार के डिपार्ट अभी आप लोगो देख पारहोंगे तीन प्रकार के डिपार्ट जो बने हुए हैं और इसमें नमस्कार मैं हूं आसिज राजपूत और आप देखना सुरू कर चुके हैं अपना भारत बहुत स्वागत है आप सभी का अपना भारत चैनल में दोस्तों आज हम मौझूद हैं इस समय बिसिस्ट आलू बन्डी है और यह कब सक कंप्लीट हो जाएगी आप लोग देख वारत निर्मार बहुत जोरों से चल लाए हाला कि मुझे अनुमान लगता है मेरे अगर इंदाज से सोचा जाए तो और सुतुरों के मुझे पता भी लगा है कि अंगली सीजन में दोस्तों यह आपकी नमीन से जानी जाती है तो बिसिष्ट आलू बंडी के नाम से जानी जाती है और हाला कि आप लोग भी जानते हैं कि जो कन्नोच छेतर है वो जाना तर आलू का छेतर है और तो इसकी लांचिंग होने वाली है और कब तक यह निर्मार चलेगा और मेरे अंदाज से यह नेस्ट सर्दो कि राव जो पूरा कर दिया है अबर पर्संट पूरा हो चुका है तो इसकी जो निर्मार की रहो तिखी होगी तो उसकी तो सर आपको पता होगा जब तक मतलब कार और चलना है वर छन्त से लगभाद旅 लांचिंग और में रखेता हैं और ऐसके दूरी हमने देखी है कि कई बनाया गया है तो जो अभी बचीवी चूटी हुई जगा है जैसे कि यह घहूं की किसान है बहुत सारी है तो वह उसके लिए कोई उसके लिए लिए बताई जा रही है कि इंडिया की इस्टा बड़ी मंडी अच्छा सर तो यह जो अभी जो बाकाया जो चूटी हुई जगह है इसमें सब निर्माल होने का संबाबना है को बनेगा इसमें नहीं है हाला कि जो नेस्टीजन में है जो आप लोग देख पा रहा होंगे तेन बड़ी बड़ी बिल्डिंग है तो इसका लांचिंग जो है नेस्टीजन में होना है और यह जानातर आलू मंडी से आलू के लिए पार्ट रहे हैं और मैंने कई जगह बोट भी देखा है तो है इसमें जो नीचे आप लोग देख पा रहा हैं और इसमें मेरे अंदास्ते हैं और यह रहेगा जो दुकान का नंबर वगएरा होगा उस चीज के बारे में और बीच में जो रहेगा वो मंडी सोक ही जाएगी और आलू जो आलू के खिसान बाई हैं उनके लिए अच्छी न्यूज यह है कि नेश सीजन में उनको कानपूर उनको विहार उनको अधर इस्टेट में नहीं जाना पड़ेगा जो हमारे कन्नोज छेतर के किसान भाई हैं तो वो यहां पर आलू ला सकते हैं और लाएंगे और अच्छा रैड मिलेगा क्योंकि यह एक एसिया की सबसे ब लांचिंग हो जाएगी और आप लोग भी देख पा रहे होंगे कि पीछे बिल्टोजर बगएरा और जो यहां जरूरी सुचना यह है कि जो पीछे बचा हुआ यह है इसके बारे में हम यहां के जो प्रवंदक जी होंगे कोई भी होगा मैनेजर साब होंगे वो अभी आज है जैसे कि बहुत सारे किसान हमारे हैं इधर अच्छी फ़सल होती है तो उनके लिए क्या सिस्टम रहेगा उनका यहां पर जो पूरी फ़सल होगी वो विक्क्री हो पाएगी तो दोस्तों यह था ठटिया मंडी आलू का जो वह स्टेटस है और आप लोग ने देखा मैंने अपटेट दे दिया है तो आप लोग कमेंट करके जरूर बताईएगा दोस्तों कि किस पिरकार की मंडी की जो लोकेशन है वो सही है यह कैसी है कब तक स्टार्ट होना चाहिए आप लोग के कमेंट करने से मैं इतनी दूर तक आता हूं और वीडियो बनाता हूं धन्वाद जोस्तों